80 लाख की आबादी वाला ताजिकिस्तान जंगलों को बचाकर पर्यावरण को भी फायदा पहुंचा रहा है और आर्थिक फायदे की राह पर भी है।
बर्फ में ढके पामीर के पहाड़। 7000 मीटर ऊंचाई वाले ये पहाड़ हिमालय के बाद दुनिया की दूसरी ऊंची पर्वत श्रृंखला का हिस्सा हैं। घाटी में बसा है खोरोग शहर। सोवियत दौर में यहाँ बिजली और कोयला मुफ्त था, लेकिन सोवियत संघ के टूटने के साथ ही मुफ्त की ऊर्जा बंद हो गई और लोग जंगलों पर टूट पड़े। पेड़ साफ कर दिए गए। अपने देश की ऐसी हालत देखकर कई लोगों को बेचैनी होती है। इनमें जर्मनी की अंतर्राष्ट्रीय सहयोग संस्था जीआईजेड के ताजिक अधिकारी भी हैं।
В этом участке вот открытый доступ, не, э, здесь не существует вот ограждений, и поэтому и люди, и скот здесь вот свободно могут передвигаться, и люди вот вырубают лес, и скот кушает вот этих молодняков.
जंगल के इस इलाके में कोई भी पहुँच सकता है। यहाँ कोई बाड़ नहीं है। यहाँ कोई अपने को जिम्मेदार नहीं समझता। लोग और पशु यहाँ जब चाहे आ जाते हैं। लोग पेड़ काटते हैं और पशु छोटे पौधों को खा जाते हैं।
कुछ किलोमीटर दूर एक बाड़ और गेट के जरिए मवेशियों को दूर रखने की कोशिश की गई है।
Салам алейкум.
वन विशेषज्ञों ने स्थानीय लोगों को जमीन के कुछ टुकड़े दिए हैं, उस पर पेड़ लगाने और उनकी हिफाजत करने की जिम्मेदारी लोगों को ही दी गई है। जो लोग जंगल का इस्तेमाल करते हैं वही बाड़ की सुरक्षा भी करते हैं, नए पेड़ लगाते हैं। फेजाको जैसे विशेषज्ञ समय-समय पर मुआयना भी करते हैं। साल में जो दो बार लक्ष्य पूरा करने से चूकता है, उससे जमीन वापस ले ली जाती है। काम के बदले लोगों को अपनी उगाई हुई चीजें बेचने या इस्तेमाल करने का अधिकार है।
Я тоже чисто
इन कोशिशों के जरिए अब तक साढ़े चार सौ प्लॉटों पर पेड़ पौधे उगाए जा रहे हैं और 20 वर्ग किलोमीटर इलाके पर जंगल बसने लगा है। जंगल लगाने और छुट्टा घूमते मवेशियों से उसकी सुरक्षा का तरीका सिखाने वाली छोटी गाइड बांटी जा रही है। उम्मीद है कि लोग लकड़ियां जलाना कम कर जंगलों की हिफाजत करेंगे। पामीर की घाटियों में फिर से हरे भरे जंगल बसाने में दशकों लगेंगे, लेकिन मेहनत भरी ये कोशिशें एक दिन जरूर रंग लाएंगी। फेजाको को गर्व है कि वो और उनके साथी आने वाली पीढ़ी को हरा भरा देश दे पाएंगे।